हेलो गाइस वेलकम बैक तो मैं चैनल ब्यूटी विद बजट कैसे हैं आप लोग आई होप सब अच्छे होंगे और आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूं अपना एक चोटा सा मेकप हॉल जिसको मैंने रेसेंटली परचेस किया है फ्लिप कार्ट से फ्लिप कार्ट पे थोड़ी अच्छी सी सेल कह सकते हैं कि देल मिल गई थी तो मैंने वहां से परचेस किया है कुछ है ब्रांड़ है ये जो और मुझे उन पर बहुत सारा ओफर मिला आये देखते हैं कि मैंने कौन से प्रोड़क्ट मैंने प्रोड़क्ट की है ये मेकप प्रोड़क्स को पतानी उन प्रोड़क्स पर लिखा हुआ है www.hawkmakeup.com ये एक और साइट है जहां से बहुत सस्ते दामों में आपको मेकप प्रोड़क्ट मिल जाते हैं आपको मेरे चैनल को सब्स्राइब करना है जिसे की आप लोगो को मेरा लेटिस्ट नौटिफिकेशन मिल सके तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं कुछ इस तरह की पैकेजिंग में मुझे रिसीव हुआ आई यह मैं खोल कर देख चुकी हूँ लेकिन अंदर से जो प्रोडक्त है वो मैंने नहीं को ले हैं इस तरीक से चोटू सा टाइनी सा मेरा मेकप हॉल है इसमें मैं दिखा देती हूँ तो इस तरीक से रैप्ट होकर मिले हैं मैंने four products मंगाये थे तो बो इस तरीक से रैप्ट होकर मिले हैं यह का बिल्ड इसमें सब कुछ आपको मिल जाएगा इसकी सारी डेयल के कितना कितने का है कौन-कौन सा प्रोड़क्त सबसे पहला जो product है वो है ये Wet n Wild की E758 Rose in the Air ये eyeshadow palette और इस eyeshadow palette का मेरा बहुत दिनों से मंगाने का मन था और ये आपको other sides पर या फिर आप बोलीजे purple पर या naika पर I think ये 400 के approximate मिलेगी और जब offer चलता है तब आपको ये 400 के approximate मिलती है वैसे इसका price 499 है और ये मुझे flip card पर 250 रु product second जो product मैंने मंगाया है वो है Wet n Wild का photo foundation photo focus foundation fondy tint golden beige beige door कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है और इनकी packaging बहुत ही अच्छी सी है कि इस तरीके से भी आये है product और इन पर आप में आपको गोल दिती ना कि www.hokmakeup.com लिखा हुआ है तो maybe camera capture कर पाए यहां पर आपको दिखा होगा लि makeup.com से है अगर flip card fake products produce or deliver करता है तो यह होग makeup.com वाले भी सिप उसने purchase करके तब यह deliver किये है तो अगर flip card fake है तो यह भी maybe fake हो सकता है but I don't think so तो यह है Wet n Wild का foundation तो यह है मेरा second product next जो product next जो product है वो है यह Wet n Wild का ही concealer और इस पर भी मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ www.hokmakeup.com लिखा हुआ है तो यह था मेरा third product next जो मैंने product ख़़ीदा है वो है यह fine natural vaporize deal fixation यह finishing spray है और यह मेरा last product है इस पर भी hokmakeup.com लिखा है तो यह था आज का मेरा चोटा सा haul अगर आपको यह मेरा haul पसंद आया हो तो प्लीज मेरी वीडियो को like share and comment जरू कीजेगा और मेरे चैनल को subscribe जरू कीजेगा next वीडियो में मिलते हैं तब तक लिए बाबाई टेक्स्टेया